ब्लड प्रेशर का कोई ग्यात उप्चार नहीं है इस बीमारी को सिर्फ दवां और लाइफ स्टाइल में बतलाव करके ही कंट्रोल किया जा सकता है हाई ब्लड प्रशर का अगर समय पर इलाज नहीं किया जाता है तो ये हाट समस्याओं को पैदा कर सकता है हाई ब्लड प्रशर के मरीजों को बहुत सी खाने पीने की चीजों से परेज होता है आज हम आपको ऐसे foods के बारे में बताने जा रहे हैं जिनका सेवन high blood pressure के मरीजों को नहीं करना चाहिए नमक, high blood pressure के मरीज अपने खाने में नमक का कम सेवन करें high blood pressure के मरीजों के लिए नमक का जादा सेवन उच्छ रक्ठ चाप और हाट समस्याओं का कारण बन सकता है भोजन को संरक्षित करने के लिए नमक की जरूरत होती है नमक भोजन को जल्दी सडने से बचा कर उसे लंबे समय तक खाने योग्य बनाता है नमक वाले संरक्षित चीजों का सेवन high blood pressure के रोग्यों के लिए परिशानी का कारण हो सकता है अचार को लंबे समय तक सही रखने के लिए नमक का इस्तिमाल किया जाता है इसलिए high blood pressure के मरीजों को अचार के सेवन से बचना चाहिए कैफिन high blood pressure के मरीज कैफिन वाले चीजों से दूर ही रहें तो बहतर है चाय, कॉफी और सोडा जैसे ड्रिंक नुकसान दे साबित हो सकते हैं मसाले ज्यादा मसाले खाना blood pressure के मरीजों के लिए नुकसान दायाब हो सकता है खाने में इस्तिमाल होने वाला मसाला blood pressure की समस्या को और ज्यादा बढ़ा सकता है शूगर हाई blood pressure के रोगियों को शूगर या मीठी चीजों से बचना चाहिए शूगर का जादा सेवन करने से मोटापा बढ़ सकता है जो हाई blood pressure के मरीजों के लिए हानिकारक हो सकता है